दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग एक famous English poet Edmund Spenser की लिखी एक फेमस पोएम पढ़ेंगे जिसका नाम है लाइक एज अ सी। ये एक सोनेट है दोस्तों जो उनकी फेमस कलेक्शन अमोरेटी में शामिल है। इसके अंदर भी वो अपनी बिलवेड और वाइफ एलिजाबेथ बॉयल को कोट करने की कोशिश कर रहे हैं। चलिए, बड़ी कमाल की पोएम है, शुरू करते हैं, मिलता हूँ इस वीडियो के एंड में।
दोस्तों, इस पोएम का नाम लाइक एज अ शिप होने के साथ साथ एक दूसरा नाम भी है सोनेट 34, क्योंकि ये पोएम एक सोनेट है, चौदह लाइनों में लिखी हुई एक पोएम है। तो Edmund Spenser के फेमस कलेक्शन अमोरेटी का पार्ट है ये पोएम। इस पोएम में वो अपनी बिलवेड, जो बाद में इनकी वाइफ बन गई थी एलिजाबेथ बॉयल, उनको कोट कर रहे हैं। इस पोएम को कहीं ना कहीं पढ़कर ऐसा लगता है जैसे स्पेंसर और उनकी वाइफ के बीच में कोई झगड़ा हुआ है और स्पेंसर उनको मनाने में लगे हुए हैं। स्पेंसर यहाँ पर इस पोएम में एक शिप यानी एक जहाज़ की एंथोलॉजी का यूज़ करते हैं, मतलब एक जहाज़ है जो अपने रास्ते से भटक गया है। इस पोएम को लिखने के लिए स्पेंसर ने पेट्रार्क की रीमा 189 से इंस्पिरेशन ली होगी। चलिए अब हम टेक्स्ट देखते हैं इस पोएम का। तो ये है टेक्स्ट, इसमें Edmund Spenser बोलते हैं लाइक एज अ शिप, मतलब एक शिप है, एक जहाज़ बहुत बड़ा सा, that through the ocean wide, जो एक बड़े से ओशन यानी कि समुद्र में फंस गया है, बहुत बड़ा सा समुद्र है। अब उस जहाज़ को चलने के लिए ना तो कोई लैंड दिखता है, कोई ज़मीन नहीं दिखती, ना ही कोई दूसरी चीज़ उसको गाइड करने के लिए वहाँ पर मौजूद है। जैसे कोई कंपास होता है, कंपास के ज़रिए हम चलना शुरू कर दें, वैसा कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है जो उस जहाज़ को गाइड कर सके सिवाय एक स्टार के। यहाँ पर नेक्स्ट लाइन में बोलते हैं by conduct of some star, कि एक स्टार है, शायद यहाँ पर नॉर्थ स्टार की बात की जा रही है। नॉर्थ स्टार जो होता है जो जहाज़ों को गाइड करता है उसकी। आगे वो बोलते हैं डथ मेक हर वे, जो उसको रास्ता दिखाने के लिए वहां पर मौजूद है। सिर्फ एक स्टार है जो उसको रास्ता दिखा रहा है और कुछ भी उसके पास में नहीं है। देखो दोस्तों, गहराई से अगर आप समझो तो यहाँ पर स्पेंसर स्टार तो अपनी वाइफ को बोल रहा है और जहाज अपने आप को बोल रहा है। तो अचानक क्या होता है, आसमान में बहुत सारे बादल आ जाते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट लाइन में बोलते हैं when as a storm hath deemed her trusty guide. अचानक से क्या होता है, समुद्र और आसमान में तूफान आता है और आसमान में बहुत सारे बादल आ जाते हैं जो स्टार को ढक देते हैं, मतलब उस जहाज़ के ट्रस्टी गाइड को ढक देते हैं। यहाँ पर वो अपनी वाइफ को ट्रस्टी गाइड कहकर बोल रहे हैं कि तुम मेरी गाइड हो, मैं एक जहाज़ हूँ, तुम मुझे रास्ता दिखाओगी। अब ये बादल बीच में आ गए, ये बादल किसको बोला है यहाँ पर, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। यहाँ पर आगे क्या बोलते हैं, out of her course doth wander far astray. इस पूरी लाइन का मतलब ये है कि वो जहाज़ अपने रास्ते से भटक गया है। बादलों ने तो ढक दिया, लेकिन नुकसान तो जहाज़ का हो गया ना, वो अपने रास्ते से भटक गया।
अस्ट्रे वर्ड का मतलब है अपने पाथ से भटक गया। अब मैं आपको रियल मीनिंग समझाता हूँ। ये जो वर्ड है ना स्टॉर्म, यहाँ पर ये स्टॉर्म वर्ड का यूज किया है अपनी बिलवेड के गुस्से को दिखाने के लिए। बड़ी चालाकी से यूज किया है इस वर्ड का। स्टॉर्म वर्ड का यूज करके वो अपने बिलवेड का गुस्सा बता सकते हैं, उसका नखरा बता सकते हैं, उसका रोना बता सकते हैं, उसकी जलन बता सकते हैं। तो कुछ तो कारण है जो बादलों ने उस स्टार को ढक लिया है। वो बादल तो आगे स्पेंसर बोलते हैं सो आई हू स्टार, तो मैं जिसका स्टार अब उससे दूर हो गया है, that want with her bright ray me to direct. इसका मतलब ये है कि अब वो डार्क बादल उस स्टार की रोशनी को मुझ तक आने नहीं दे रहे, उस रोशनी को रोक दिया है। उस रोशनी को याद करते हुए यहाँ पर स्पेंसर बोलते हैं कि मेरे आसपास अब इतना अंधेरा हो चुका है कि मुझे डर लग रहा है कि मेरे आसपास कोई खतरा तो नहीं है इस बड़े से ओशन में। That clouds is overcast का मतलब यह है क्लाउड्स ने उसको ढक लिया है, ओवरकास्ट कर लिया है। तो दोस्तों यहाँ पर उस स्टार की लाइट या रोशनी का मतलब यह है उस लड़की की ब्यूटीफुल सोल, उसकी समझ, उस लड़की की पर्सनैलिटी या कोई और क्वालिटी जिसकी मदद से यहाँ पर स्पेंसर को हेल्प मिलती थी। लेकिन अब स्पेंसर मिस कर रहे हैं उस रोशनी को या उस क्वालिटी को कि अब जब मेरी डियर बिलवेड मुझसे रूठ गई है तो अब मेरा क्या होगा जब उसकी वो लाइट मुझ पर नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर स्पेंसर एक लाइन और बोलते हैं, ध्यान देना, through hidden perils round about me placed. Perils का मतलब होता है दोस्तों छुपे हुए खतरे। हिडन पैरल्स का मतलब छुपे हुए खतरे मेरे आसपास बिखरे हुए हैं। मैं कभी भी उन खतरों से आमना सामना हो सकता है मेरा, क्योंकि अब वो लाइट नहीं है मेरे पास मुझे गाइड करने के लिए। यहाँ पर स्पेंसर ने पेट्रार्कन स्टाइल में इस पोएम को लिखा है। यहाँ पर आठ लाइनों में उन्हें प्रॉब्लम तो गिनवा दी उन्होंने, अब छह लाइनों में वो सॉल्यूशन गिनवाएँगे। वो कहते हैं yet I hope well that, कि अभी भी मुझे उम्मीद है, when the storm is past, कि जैसे ही ये तूफान गुजर जाएगा, my Hellas the lord star of my life. दोस्तों गौर से सुनना इस लाइन में क्या बोला, my Hellas the lord star of my life, मेरी हेलेस, मेरा लॉर्ड स्टार मेरी ज़िंदगी का। दोस्तों हेलेस ग्रीक माइथोलॉजी में एक निम्फ थी, मतलब गॉड ज्यूस की नर्स थी, उसका रेफरेंस दिया है यहाँ पर। वो बोलते हैं कि वो यहाँ पर अपनी बेलवेड को हेलिस से कंपेयर करते हैं, कहते हैं लॉर्ड स्टार है मेरी लाइफ का। वो कहते हैं कि जैसे ही गुस्से का तूफान गुजर जाएगा, मेरी बेलवेड की लाइट मुझ पर फिर से शाइन करेगी। जैसे ही उसका गुस्सा शांत हो जाएगा वैसे ही वो मुझे फिर से प्यार करने लगेगी और मुझे गाइड करके ले जाएगी मेरे पोर्ट पर। पोर्ट मतलब बंदरगाह। And look on me at last with lovely light to clear my cloudy grief. वहाँ पर हम दोनों फिर से मिल जाएंगे। और दोस्तों इस पोएम को वो लास्ट दो लाइनों के कपलेट से ख़त्म करते हैं। यहाँ पर कपलेट ऐड किया है, वो बोलते हैं till then I wander careful, कि तब तक मुझे यहाँ पर केयरफुली चलना पड़ेगा।
कि जब तक ऐसा नहीं होता कि उसका गुस्सा शांत हो जाए, तब तक मुझे यहीं अंधेरे में भटकना पड़ेगा एक जहाज़ की तरह, केयरफुल होकर, क्योंकि मेरे आसपास बहुत खतरे हैं कि मुझसे कोई गलती ना हो जाए कि वो खतरे आकर मुझसे टकरा जाए। एमलेसली, एकदम कंफर्टलेसली, सॉरो में और पेंसिवनेस के अंदर। यहाँ अकेले भटकते भटकते सॉरो और पेंसिव थॉट्स दिमाग में आ रहे हैं, लेकिन ठीक है, इतना तो चलता है अपने डार्लिंग के लिए। तो ये पोएम उन्होंने एलिजाबेथ बॉयल से लड़ाई होने के बाद में शायद लिखी थी उनको मनाने के लिए। अब बताओ कौन सी ऐसी लड़की होगी जो ऐसी खूबसूरत पोएम पढ़कर नहीं मानेगी।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये पोएम समझ में आई होगी दोस्तों। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।